जहिन मैं अनिमल दोस्त अरपन चौहान और आज मैं आपके साथ बात करूंगा विवेशी एंड एच फर्स्ट यर की बुक्स के बारे में कौन से बुक्स हैं आपके लिए और कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं सबसे पहला आपको पता होना चाहिए कि आपके तीन सब्जेक्ट हों गे फर्स्ट यह विश्यर में सबसे पहला सब्जेक्ट आपको रहाएगा वेटनरी एनटामी की बात करूंगा सबसे पहले तोटल क्रेडिट आवर होगा सेवन प्लस त्री जो है प्लाइब क्लासे सब्सक्राइब इसके अलावा आपको मैंने बता दिया आपको वेटिस कौन से रहे हैं तीन सब्जेक्ट होंगे आपके और अब मैं बात करता हूँ बुक्स के बारे में, आप तो क्या-के टॉपिक्स पढ़ने हैं इन सब्जेक्ट्स में वैसे तो वेटनेरी की पढ़ाई, क्लास लोड्स, टीचर्स के लासे जो डिसकशन होते हैं, उससे मोद इननाफ है बड़ अगर आप अपनी जानकारे के लिए, डेफरेंस के लिए, या आपको कुछ डाउट सें, उसके लिए आप ये बुक्स जबूर लीजिएगा गभड होता है, हमारी 5 साल की जो डिगरी है, सारे पान साल की, ऊसी पर बड़ होगा तो एनापी, फिजियौलेजी और अपना लाइस्टोप and Patient Management आपको बहुत अच्छे से पढ़ हो तो उसके लिए आप इन मुक्स को बिलकुल देखिएगा और जो आपको पसंद आए उन्हें खरी दियागा क्योंकि यह हमने शाकाम है नहीं प्रजेक्ट है हमारा वेटनेरी अनाटिमी अनाटिमी में आप मारलो ग्रंथ है इस बुक में डिवाइड़ है स्पीशीज वाइज सबसे पहले हमारा आता है रूमिनेंट्स, स्वाइन, कार्निवोर्स और उसके अंदर उनके सिस्टम्स जैसे इसमें हैं औस्टियोलजी, सिंडेस्मलोजी, मैयोलोजी, उनके सारे सिस्टम्स और ऐसे ही आपके ये पोस्टाइन हो गया है, कार्निवोर्स हो गया है और ऐसे ही रूमिनेंट्स का सेक्शन है तो जब भी कोई डाउट हो तो ये बुक हमारी गोटू बुक है फिर आती है हमारी आरके घोश एक्जाम परपस के लिए ये बेस्ट बुक है इसमें सारे ही सब्चेक्शन आप लिक है बहुत ही अच्छे से दे रखे है सारे टॉपिक्स बहुत अच्छे जैसे औस्टियोलोजी, सिंडेस्मोलोजी, मायोलोजी, स्प्लैंक्टियोलोजी, एंजियोलोजी, नियुरोलोजी और इसमें बहुत अच्छी बुक है, यह Color Diagrams के साथ, अच्छे से समरा जाता है Second book भी इसकी, Embryology और उसकी है, उससे बताया हुआ है इनमें इसके पास एक और book है, सेम author की है, Veterinary Histology or Embryology उसके लिए भी यह best book है, brief में अच्छे से सारे topics cover करे रहे हैं यह Foreign author की book है, Veterinary Anatomy by Dice, Sack and Wissing यह book आपको बाइग्राउंस के साथ, बहुत ही systematically आपको topics समझाती है इसमें भी same while divided है फिर हमारा Veterinary Anatomy के बाद आता है Veterinary Embryology यह Anatomy का एक सब पार्ट है, इसमें दो books है Veterinary Embryology by McGreedy and Veterinary Developmental Anatomy, Indian author की है टी एस चम्दशेका राओ की है यह books, Diagrams के साथ, पूरी Developmental Anatomy सिखाती है जो हमारा एक कोर्स का पार्ट है Veterinary Anatomy का यह दोनों books बहुत अच्छी है Last part है Veterinary Anatomy का Veterinary Histology यह book है Delman and Brown की है यह book हर Veterinary College में इसमें इसमें और इसमें cells उसकी anatomy बहुत अच्छे से बताई हुई है और बुक हम चूज करते हैं कि आपको कौन सी language की book अच्छी लगती है Foreign author की book आपको अच्छे से समझ में आती है या Indian author की इससे आपको decide करना है कि आपको कौन सी book आप पे लिए best रहेगी सारी हो गई यह anatomic books अब हम सलते हैं physiology के तरह अब हम आते हैं हमारे second subject first year के जो है veterinary physiology physiology की बात है और Dukes का नाम ना हो यह होई नहीं सकता तो Dukes physiology of domestic animals best book है physiology के लिए इसमें बहुत अच्छे से सारे systems बताये गए हैं जैसे आपका respiratory system हो गया है renal system, digestive system, सारे domestic animals का बहुत अच्छे से बताया गया है यह जैसे यह book है यह हमारा cardiovascular system हो गया diagram के साथ कितने अच्छे से explain किया गया है फिर है Guyton and Hall की textbook of medical physiology अब आप medical देखके वह मत देखेगा कि veterinary में काम नहीं आएगी system सेम रहते हैं चाहे animals के हैं या humans के हैं इसमें जो basic processes है एक body के बहुत अच्छे से explain किया गया है तो यह आपकी college की पढ़ाई के साथ यह एक बहुत अच्छा add-on है आपके daily study के लिए फाइनली हमारे पास एक है book anatomy and physiology of farm animals यह दोनों subject को बहुत अच्छे से combine करके एक brief करता है और आपको एक full image देता है body में क्या anatomy है और कैसे process होते हैं यह practical aspect बताता है animals का और उनके body processes का तो यह book आप हमेशा रखेगा एक reference के लिए इसके अलावा कुछ handbook type में जैसे हमने आर के गोष देखा था एक्जाम के लिए भट्टा चारसर की बहुत अच्छी book आती है उसको मैं साथ में रैट कर दूँगा last subject है हमारा first year का livestock production management यह एक आपको brief में बता देती हूँ तो इसमें हम farm animals, wildlife, poultry और dogs के बार में पढ़ते हैं बट major हमारा subject है BVSE and AH Animal Husbandry तो हमारा basic focus रहता है womanants और उनके management में तो पहली book है हमारी Thomas N. शास्त्री की livestock production management इसमें सारे animals के बारे में उनकी management, उनका production, उनका region wise कहां पे कौन से animals हैं, कैसे ध्यान रखना है, nutrition, management, reproduction, सब है इस book में अब उनकी housing के लिए, housing भी है इस book में बट GC Benerji की, में text proof of animal husbandry में housing हम पढ़ते हैं specially और बाकी management तो इसमें है, देखे किते अच्छे से इसमें दे रखा है, nutrition कैसे देना है, classifications, vitamins और उनके processes ये book में भी बहुत अच्छे से दे रखा है, finally हमारे ICR की एक animal husbandry की handbook है, इसमें हर topic के बारे में सब कुछ है, आप इसका बस खो लिए, index खो लिए, जो भी आपको पढ़ना है, हर topic मिलेगा आपको, बहुत अच्छा है, मैंने भी ये book बहुत अच्छे से देखे लिए, फिर हम आते हैं, आप जैसे की जानते हैं, पोल्ट्री सेक्टर बहुत ही हूज है, इंडिया में और बहुत ग्रोइंग सेक्टर है, तो हमारा एक unit आता है, पोल्ट्री पे, वैसे तो college की पढ़ाई सफिशेंट होती है, बट ये वाली book आप ले लिजेगा, सपोक्टा की है, एविएन पोल्ट्री प्रोडक्शन, इसमें पोल्ट्री का पूरा अनाटिमी, उनके functions, उनका क्या diet, क्या diseases होती है, सब कुछ है, ये न्यू वीसियाई में हमारा एड हो गया है, वाइल लाइफ भी, तो वाइल लाइफ में भी आता है, वाइल लाइफ में जादा अच्छी से पताया नहीं जाता है, तो आप ये बुक अपनी reference के लिए ले ले, इसमें सारे wild animals कहां रहते हैं, उनकी anatomy, कैसे उनको restraint करना है, और उनका क्योंकि wild animals को restraint करना ही सबसे बड़ी चीज़ है, उनकी उसके बाद ही treatment होती है, तो ये बुक आप ले लिजएगा wild animals के लिए, finally आते हैं pet animals, pet animals के बारे में जैसे dogs, cats, hamsters, rabbits, ये सब हो गए हैं, इनके बारे में फुस्चिय में जादा पढ़ते हैं नहीं, इसमें जादा हम जब final year of fourth year में आते हैं, तब ही हमारा discussion होता है clinics में, बट आप अपनी knowledge के लिए कुछ बुक्स हैं, जैसे all about dogs by Y.P.S ये ले लिजे, इसमें आप उनकी care, management, कौनसी breeds हैं, ये आप अपनी knowledge के लिए बिलकुल पढ़े हैं, वैसे तो veterinary की पढ़ाई, class notes, teachers के classes, जो discussions होते हैं, उससे more than enough हैं, बट अगर आप अपनी जानकारे के लिए, reference के लिए, या आपको कुछ doubts हैं, उसके लिए आप ये books जबूर लीजिएगा, क्योंकि anatomy, physiology और LPM हमारे basic subjects हैं, उसी पर सब बिलिड होता है, हमारी 5 साल की जो डिगरी है, साड़े 5 साल की, उसी पर सब बिलिड होगा, तो anatomy, physiology और अपना life stock and nutrition management आपको बहुत अच्छे से बढ़े हैं, तो उसके लिए आप इन वुक्स को बिलकुल और जो आपको पसंदा आए, उन्हें खरी दियागा, क्योंकि ये हमेशा कामरी में है,